नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं प्राइम उत्तर प्रदेश की। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दो दिवसीय गोरखपुर के दौरे पर है। अपने दौरे पर सीएम योगी सबसे पहले कार्यक्रम स्थल पहुंचे और यहां उन्होंने भूमि पूजन किया। बता दें कि राष्ट्रीय टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के क्षेत्रीय कार्यालय के लिए सीएम ने पूजा की। इसके साथ गंभीरनाथ प्रेक्षागृह में विद्यार्थियों को संबोधित भी किया। बता दें गीता प्रेस के अंदर पहुंचकर सीएम योगी ने राष्ट्रपति के कार्यक्रम को लेकर निरीक्षण करते हुए समीक्षा की। इसके अलावा फिर सोमवार को वो जनता दरबार लगाएंगे। खबर उन्नाव से है, जहां पर पूर्व कैबिनेट मंत्री शिवपाल यादव ने अपनी पार्टी की महिला सभा की जिला अध्यक्ष से मिलने जेल पहुंचे, जहां महिला सभा की जिला अध्यक्ष से जेल में मुलाकात के बाद शिवपाल यादव ने सदन में हुई अखिलेश यादव और केशव मौर्य के बीच हुई नोकझोंक और यूनिफॉर्म सिविल कोड भाजपा में जाने को लेकर बड़ा बयान दिया।
हमारी पार्टी की महिला सभा की अध्यक्ष है उन्नाव की
अच्छा।
और प्रधान भी है गांव से,
अच्छा।
तो उसे बंद कर दिया है झूठे, और जबकि ऐसा कोई केस है नहीं,
हम्म। हम्म।
उसे भेज दिया है, जेल भेज दिया है निर्दोष उसमें।
हम्म। आपके पार्टी के एक नेता के पिताजी भी यहाँ बंद हैं, पूर्व ब्लॉक प्रमुख, क्या उनसे मुलाकात हुई है, कोई बात हुई है?
हाँ, वो भी बंद है, वो भी बंद है, उनसे भी।
गाजियाबाद देवबंद में जमीयत उलेमा ए हिंद में महमूद मदनी के बयान पर जूना अखाड़ा के अंतर्राष्ट्रीय प्रवक्ता महंत नारायण गिरी ने बड़ा हमला बोला है। उन्होंने कहा कि महमूद मदनी को हमेशा हिंदुओं ने सपोर्ट किया है। जब कलंकित ढांचा अयोध्या में गिराया और इनको सपोर्ट करने वाले देवबंद में अधिकतर हिंदू थे। इस तरह की भाषा बोलकर देश का वातावरण खराब करना विकृत मानसिकता का प्रतीक है। ऐसे समय में ऐसे बड़े विद्वान को ऐसी भाषा शोभा नहीं देती है। और कहा कि देवबंद में महमूद मदनी को एक प्रेस एक प्रस्ताव लाना चाहिए कि पाँच सौ साल पहले मुगलों ने जितने भी मंदिर तोड़े वो वापस हिंदुओं को सौंप दें।
ये जो है मोहम्मद मदनी जी, इनको हमेशा से हिंदुओं ने बड़ा सपोर्ट किया है। जब वो कलंकित ढांचा अयोध्या में गिरा उस समय में उनको जो है मदद करने वाले ज़्यादातर देवबंद में हिंदू थे। हमेशा हिंदुओं ने हर चीज़ के लिए उनको मदद किया है। तो इस तरह की भाषा बोलकर देश में वातावरण खराब करना ये जो है विकृत मानसिकता का प्रतीक प्रतीक होता है और ऐसे समय में ऐसे बड़े विद्वान को ऐसी बात शोभा नहीं देती है। हर।
खबर आजमगढ़ जिले से है, जहां लोकसभा उपचुनाव का काउंटडाउन शुरू हो गया है। जिले के सहायक निर्वाचन अधिकारी ने बताया कि कल तीस मई से चुनाव का नोटिफिकेशन शुरू हो जाएगा और छह तारीख को नामांकन की अंतिम तिथि होगी। सात जून को नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी, जबकि नौ जून को नाम वापस होंगे और चुनाव चिन्ह का आवंटन होगा। इस दौरान धरना प्रदर्शन, जुलूस और आंदोलन पूरी तरह से प्रतिबंधित रहेंगे।
देखिए, उपचुनाव को लेकर हमारी तैयारियां पूर्ण है। हमारी वोटर लिस्ट का जो है वही पुरानी वाली वोटर लिस्ट होगी जो छब्बीस तारीख तक जितने लोगों ने फार्म अप्लाई किया था और उनकी जांच करके वही वोटर लिस्ट में शामिल कर लिए जाएंगे। तीस तारीख को नॉमिनेशन प्रारंभ होगा, छह तारीख नॉमिनेशन की अंतिम तिथि है, सात तारीख को नामांकन पत्रों की जांच होगी, नौ तारीख को चुनाव चिन्ह आवंटन है, तेईस तारीख को चुनाव की तिथि है और छब्बीस तारीख को मतगणना है।
पुलिस की कई लेवल की तैयारियां हैं। सबसे पहले नामांकन जो हमारे सामने है, नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी, तो उसमें जितने भी बैरिकेडिंग की व्यवस्था, लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था, सी सी टी वी कैमरे की व्यवस्था, डिप्लॉयमेंट की व्यवस्था, वो सब प्लान कर ली गई है। उसके साथ साथ आचार संहिता के पालन के लिए जितने भी जो पब्लिक प्रॉपर्टी है उस पर जितने प्रकार का डिफेसमेंट होना है, जो भी पोस्टर बैनर सब हटाए जाने हैं, उसकी प्रक्रिया वर्तमान में प्रशासन के सहयोग से, नगर पालिका के सहयोग से पुलिस के द्वारा कराई।
रायबरेली से एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है, जहां अवैध अतिक्रमण हटाने के दौरान अतिक्रमणकारी ने अधिकारियों से बदसलूकी की है। साथ ही मौके पर जमकर बवाल भी काटा और साथ ही साथ ग्राम प्रधान पर भी हमला किया है, जिसके बाद प्रधान ने इसकी शिकायत थाने में दर्ज कराई है। अतिक्रमणकारियों ने अधिकारियों से बदसलूकी की है। बदसलूकी का ये मामला सामने आया है। ग्राम प्रधान पर भी हमला किया गया है। रायबरेली से ये खबर सामने आ रही है। खबर कानपुर से है, जहां रोड पर बल्लियों के सहारे बिजली के तार लगे हैं जो बड़े हादसे को दावत दे रहे हैं और आंधी आने पर यहां पर कई दिन तक बिजली कटौती हो जाती है। इस पर क्षेत्रीय लोगों ने Uttar Pradesh power corporation limited पर लिखित शिकायत भी की, जिसके बावजूद भी इसका कोई निष्कर्ष नहीं निकला, ना ही इन्हें ठीक किया गया है। तस्वीरों में देखा जा सकता है किस तरह से बिजली के तार झूल रहे हैं और कभी भी बिजली कटौती हो जाती है।
प्रतापगढ़ के लालगंज तहसील सभागार में उत्तर प्रदेश लेखपाल संघ की तहसील इकाई की कार्यकारिणी का महा कार्यकारिणी का गहमा गहमी के बीच चुनाव संपन्न हुआ है, जहां तहसील सभागार में हुए चुनाव में निवर्तमान अध्यक्ष रामचंद्र त्रिपाठी सर्वसम्मति से फिर से अध्यक्ष चुने गए हैं और मोहम्मद अकरम ने सीधे मुकाबले में सूर्य प्रकाश मिश्र को मात्र तीन मतों से पराजित कर जीत हासिल कर ली। निर्वाचन अधिकारी संघ के जिला मंत्री दूधनाथ गौतम ने चुनाव परिणामों की घोषणा की। चुनावी परिणाम की घोषणा होते ही निर्वाचन पदाधिकारियों की साथ ही लेखपालों ने फूल मालाओं से अपनी खुशी का जाहिर किया है और नवनिर्वाचित अध्यक्ष रामचंद्र त्रिपाठी ने संघ की एकता और लेखपालों के मान सम्मान में संघर्ष को और मजबूत बनाने की बात कही है।
हमारे कार्य को देख करके, हमारी तन्मयता को देख करके, हमारी मेहनत को देख करके हमारे सभी साथियों ने एक बार दोबारा हमको निर्विरोध रूप से निर्वाचित किया है। हम हमेशा अपने लेखपाल साथियों के हित के लिए हमेशा प्रतिबद्ध रहे हैं, हमेशा समय दिए हैं, हमेशा दुख सुख में साथी रहे हैं और भविष्य में भी जहां कहीं कभी जरूरत पड़ेगी हमेशा अपने लेखपाल साथियों के लिए मैं समर्पित रहूंगा।
सबसे पहले मैं मीडिया बंधुओं को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि उत्तर प्रदेश लेखपाल संघ की उप शाखा लालगंज के चुनाव में हम आए और जीत का श्रेय हम अपने सदन के सभी सदस्यों को देना चाहता हूं। उन्होंने ही मेरा चयन किया है, निर्वाचित किया है और सभी सदन के सदस्यों को।
बिजनौर शहर में अतिक्रमण को लेकर बुलडोजर का खौफ साफ नजर आ रहा है और अवैध निर्माण पर लाल निशान लगा नहीं है कि लोग अपने मकान के उस हिस्से को खुद ही तोड़ने में लग जाते हैं। दरअसल प्रशासन ने तीन दिन पहले इन अतिक्रमणकारियों को नोटिस जारी कर खुद से अपना अतिक्रमण हटाने को कहा था, जिसके बाद अतिक्रमणकारियों ने खुद ही अतिक्रमण हटाने में जुट गए हैं। मथुरा पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है, जहां पुलिस ने मोबाइल छीनने वाले गिरोह का पर्दाफाश करते हुए पांच आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही पकड़े गए आरोपियों के पास से चोरी के अठारह मोबाइल फोन और दो बाइक भी बरामद की गई है। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच में जुट गई है।
जय द्वारा आज रात में एक पांच लड़कों के गैंग को पकड़ा गया है, जिनके द्वारा राह चलते लोगों से बात करते हुए लोगों से मोबाइल स्नैच करना और स्नैच करके भाग जाना। इनके द्वारा पिछले कुछ दिनों में काफ़ी मोबाइल स्नैच किए गए थे, जिसमें अट्ठारह मोबाइल जो एंड्रॉयड ही हैं सब बरामद किए गए हैं। कुछ मोबाइल लिंकअप हुए हैं, बाकी हम लोग लिंकअप कर रहे हैं। इनको आज जेल भेजा जा रहा है। इनके पास से दो।
खबर बिजनौर से है, जहां के नजीबाबाद थाना क्षेत्र में एक कार और बाइक की आपस में जोरदार भिड़ंत हो गई, जिसमें कार अनियंत्रित होकर सड़क किनारे खाई में जा गिरी। बता दें कार सवार लगभग पांच लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। वहीं मौके पर पहुंचे ग्रामीणों ने सभी घायलों को निजी अस्पताल में भर्ती कराया, जिसमें दो लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है।
ये आ रहे थे जो विक्रमपुरी की तरफ से आ रहे थे, बाइक वाले नजीबाद से आ रहे थे, तो ओवरटेक के होते हुए ये एक्सीडेंट हुआ। ये अभी का ये जस्ट पंद्रह से बीस मिनट पहले आ रही थी, मेला चल रहा है यहाँ पे वहाँ से आ रही थी।
जी,
और जो लड़के थे कनकपुर के हैं दोनों, बताए जा रहे हैं जो निवासी कनकपुर।
अच्छा।
प्रतापगढ़ पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है, जहां एक अंतरजनपदीय गांजा तस्कर समेत चार आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए तस्करों के पास से तीन क्विंटल सैंतीस किलो गांजा बरामद किया गया है। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की कार्रवाई कर रही है।
दिनांक उनतीस पाँच दो हज़ार बाईस को थाना क्षेत्र रानीगंज के अंतर्गत बाहर से अवैध गांजा आने की सूचना प्राप्त हुई। इस सूचना पर विश्वास कर पुलिस अधीक्षक महोदय के निर्देशन में सघन चेकिंग अभियान व घेराबंदी की गई, जिसके परिणाम स्वरूप थाना क्षेत्र के मुआधारगंज के पास अभियुक्त राजेश सिंह आदि के पास से लगभग तीन क्विंटल चालीस किलोग्राम अवैध गांजा बरामद किया गया, जिसकी।
प्राइम उत्तर प्रदेश में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।